दोस्तों, आप लोग YouTube पर अपना नया चैनल बनाने के बाद आप लोग उसमें तुरंत वीडियो डालना स्टार्ट कर देते हो, लेकिन क्या आपके वीडियोस पर व्यूज आता है? दोस्तों, आप लोग क्या करते हो, बस अपने चैनल का जो आप भी अपने चैनल पर वीडियो अपलोड करते हो उसका बस कैटेगरी को सेलेक्ट कर देते हो और कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद आप सोचते हो कि हमारा वीडियो उसी प्रकार का ऑडियंस के पास पहुंचेगा। लेकिन क्या आपका वीडियो उस प्रकार का ऑडियंस के पास जाता है? नहीं जाता है, क्योंकि कैटेगरी सिर्फ सेलेक्ट करने से आपका वीडियो उसके पास नहीं जाएगा। और आप लोग एक चीज नोटिस किए होंगे, अगर यूट्यूब पर आप वीडियो देखते होंगे तो आप जिस टाइप का कंटेंट देखते हो तो उसी टाइप का कंटेंट आपको मतलब आपके पास आता होगा जब भी यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करते होंगे। अभी मान लीजिए आपने एक गेमिंग वीडियो देखकर गया, तो देखना आप नेक्स्ट टाइम जब यूट्यूब ओपन करेंगे तो आपके सामने गेमिंग वाला ही वीडियो आता है, उसी टाइप का आपका इंटरेस्ट का ही आता है। कभी अगर आप एक कोई मूवी देख कर गए हो तो देखना नेक्स्ट टाइम आपके पास कोई मूवी आएगा और अच्छा उसी से लेकर, ताकि आप देखो दोबारा। तो इस प्रकार का जो रिकमेंड किया जाता है आखिर कैसे होता है? क्या सिर्फ कैटेगरी सेलेक्ट करने से आपके पास इस प्रकार का रिकमेंड किया जाता है? और इसी रीजन से आप लोग क्या करते हो, सिर्फ अपने कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेते हो और आपको लगता है कि मेरे वीडियो वायरल होना स्टार्ट हो जाएगा, सही ऑडियंस के पास जाएगा। लेकिन सिर्फ कैटेगरी सेलेक्ट करने से आपका वीडियो वायरल नहीं होने वाला है। अगर आप चाहते हो कि आपका वीडियो सही ऑडियंस के पास जाए और अगर आपका वीडियो सही ऑडियंस के पास जाना स्टार्ट हो जाए तो समझ जाओ कि आपका वीडियो वायरल होने से कोई नहीं रोक सकता है। तो सही ऑडियंस के पास कैसे जाएगा, इसके लिए आपको सही तरीके से अपने YouTube चैनल में कीवर्ड डालना होगा। जो कि अपने YouTube चैनल में कीवर्ड डालने से क्या होता है कि आप जो वीडियो अपलोड कर रहे हो, तो आज जो वीडियो अपलोड कर रहे हो, अब वो वीडियो को कोई लोग देखता है तो दोबारा उसके बाद आपके वीडियो जाएगा और उसी से रिलेटेड जो वीडियो देखने वाला और भी बहुत सारे जो यूट्यूबर है और जितने सारे जो कि सब्सक्राइबर है उस प्रकार का वीडियो देखने वाला सभी के पास आपका वीडियो जाएगा। और दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि आपका वीडियो सही लोगों के पास जाए, जिनसे आपके वीडियोस पर ज्यादा व्यूज आए, लाखों में व्यूज आए, तो इसके लिए आपको अपने यूट्यूब चैनल का कीवर्ड डालना जरूरी है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने यूट्यूब चैनल का कीवर्ड कैसे डालेंगे और कीवर्ड डालने से आपका वीडियो वायरल भी होगा। और कीवर्ड देखिए, जब तक आप अपने चैनल में कीवर्ड सही तरीके से नहीं डालते हो आपके चैनल पर वीडियो वायरल नहीं होगा। तो कीवर्ड कैसे डाला जाता है, चलिए आज मैं आपको लाइव कीवर्ड डाल करके दिखाने वाला हूं। चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। लेकिन इससे पहले कल का यहाँ पे विनर देखो, इस भाई का चैनल का लिंक मैं अपने वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूं एंड अपने कम्युनिटी पोस्ट में एंड अपने टेलीग्राम ग्रुप में। तो जाके पहले भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो एंड सपोर्ट करो। और नेक्स्ट टाइम अगर आप विनर आना चाहते हैं, अपने चैनल का प्रमोशन करवाना चाहते हैं, आपको क्या करना है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और कमेंट बॉक्स में आपको कुछ भी प्यारा सा कमेंट कर देना है। नेक्स्ट टाइम अगर आप विनर आते हैं तो आपका चैनल में तीनों जगह प्रमोशन कर दूंगा। तो दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। अब तो देखिए अपने YouTube चैनल का कीवर्ड कैसे डाल सकते हो। और देखिए मेरे भी चैनल पर जो आज आपको बहुत सारे जो वीडियो मिलता है, मेरे चैनल पर अगर आप पॉपुलर वीडियो देखेंगे तो बहुत सारे वीडियो आपको वायरल दिखेगा, जो कि यूट्यूब सर्च में है, कुछ ब्राउज फीचर से व्यूज आ रहा है, यानी कि लाखों में मिलियन में व्यूज गया है। क्यों गया है? क्योंकि मैं अपने चैनल में सही तरीके से कीवर्ड डाल करके रखा हूं, जिसके कारण हमारा वीडियो उसी प्रकार के ऑडियंस के पास जाता है। लेकिन आप लोग क्या करते हो, वीडियो डालना स्टार्ट कर देते हो, कीवर्ड ही नहीं डालते हो, तो फिर कहां से व्यू जाएगा। तो चलिए आज मैं आपको दिखाता हूं कैसे आपको अपने यूट्यूब चैनल का कीवर्ड डालना है। तो यहां पर देखिए मैं आज को मोबाइल स्क्रीन पर, अब कीवर्ड डालने के लिए आपको क्या करना है, आपको यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन नहीं करना है, ना आपको अपना वाईटी स्टूडियो ऐप ओपन करना है।
कीवर्ड आपको अपने YouTube channel में डालना है, इसके लिए आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। और क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद देखिए मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लिया हूँ। अब यहाँ पर देखिए आपको जाना सर्च बॉक्स में, जो सर्च बॉक्स मिलता है यहाँ पर जाना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है। क्या लिखना है? youtube.com, ठीक है, youtube.com लिखकर आपको यहाँ पे सर्च कर देना है। अब दोस्तों मैंने youtube.com लिखकर सर्च कर दिया। अब आपके सामने इस प्रकार इंटरफेस खुल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आपको मिलता है एक थ्री बिंदु ऊपर में, ठीक है। इस थ्री बिंदु पर आपको कर देना है क्लिक। अब क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर मिलता है डेस्कटॉप साइट। अब इस डेस्कटॉप साइट पर आपको कर देना है क्लिक। अब इस पर क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने इस प्रकार डेस्कटॉप के जैसा ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको कॉर्नर में जो छोटा सा लोगो दिख रहा है, इस लोगो पर आपको करना है क्लिक। और क्लिक करने के बाद आपको दो नंबर में यहाँ पर देखिए चार नंबर में आपको एक ऑप्शन मिलेगा यूट्यूब स्टूडियो का। तो यूट्यूब स्टूडियो पर आपको कर देना है क्लिक। अब YouTube स्टूडियो पर जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए आपके सामने इस प्रकार इंटरफेस खुल जाएगा और यहीं पर आपको वो कीवर्ड डालना है जिनसे आपका वीडियो सही लोगों के पास रिकमेंड किया जाएगा। तो वो कीवर्ड आपको कहां पर डालना है, यहीं पर। अब यहां पर देखिए आपको जूम करना है पेज को, ठीक है। ये YouTube का बीटा स्टूडियो है। अब यहां पर देखिए आपको कॉर्नर में नीचे एक सेटिंग का आइकन दिखेगा छोटा सा, बस इस पर आपको कर देना है क्लिक। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखेगा चैनल का, दो नंबर में, ठीक है। अब चैनल पर जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए जैसे आप चैनल पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार इंटरफेस खुल जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आप भी अपने YouTube channel को निकालना, इस प्रकार से जैसे निकालेंगे ना तो आपका भी यहाँ पर कीवर्ड वाला सेक्शन ब्लैंक होगा। और कीवर्ड डालने से, और बहुत सारे लोगों का यह भी होता है कि चैनल सर्च में नहीं आता है। आप YouTube channel तो बना लेते हो लेकिन आपका चैनल सर्च में ही नहीं दिखता है, कोई सर्च करता है तो कहीं पर नहीं दिखता है। क्यों नहीं दिखता है? क्योंकि आप सही तरीके से अपना कीवर्ड डाले नहीं हो। तो आज मैं आपको बताऊंगा, और इस कीवर्ड डालने से आपका चैनल सर्च में भी आएगा, वीडियो भी वायरल होगा। तो आपको कैसे डालना है, यहाँ पर देखिए ये जो आपको मिल रहा है कीवर्ड वाला सेक्शन, ये अभी मेरा ब्लैंक दिख रहा है, यानी कि मैंने डाल कर नहीं रखा हूं। तो यहां पर देखिए पहले आपको कंट्री अपने सेलेक्ट करना है, ऑलरेडी सेलेक्ट भी आपको मिल जाएगा यहां पर इंडिया, ठीक है। अब देखिए कीवर्ड आपको कैसे डालना है, सारा खेल यहीं पर है। ये जो आपको कीवर्ड का सेक्शन दिख रहा है ना, कीवर्ड अगर आप सही से डाल लेते हो तो फिर आपका वीडियो सही लोगों के पास जाना स्टार्ट हो जाएगा। तो कीवर्ड कैसे डालना है, कीवर्ड डालने के लिए देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर कीवर्ड पर प्रेस करना है। अब मान लीजिए आप अपने यूट्यूब चैनल का नाम जो रखे हो, तो पहले जैसे कि आपका चैनल सर्च में आए, तो सर्च में आपका यूट्यूब चैनल आने के लिए यहीं पर कीवर्ड डालना है और आपको अपने वीडियोस को सही ऑडियंस के पास भेजने के लिए वो भी कीवर्ड यहीं पर आपको डालना है। कैसे, यहाँ पर देखिए मैं तरीका आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखिए जैसे कीवर्ड का सेक्शन मिलता है, यहाँ पर जैसे कि मेरा यूट्यूब चैनल का नाम क्या है, जेड ए क्रिएटर, इस चैनल का नाम था जेड ए क्रिएटर, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा, आपको देखिए यहाँ पर जैसे कि आपको इस प्रकार से टाइप करना है जेड ए क्रिएटर, मैंने टाइप किया और ये लग गया मेरा चैनल का कीवर्ड, और यहाँ पर इंटर प्रेस करो, एक कीवर्ड लग गया। लेकिन आप एक चीज देखो कि YouTube पर मान लीजिए मेरे चैनल को कोई सर्च करता होगा क्रिएटर सर्च 2.0, तो बहुत लोग वहां पर गलत स्पेलिंग भी लिखता होगा, कोई लिख देता होगा क्रिएचर सर्च 2.0 या फिर कोई लिख देता होगा क्रिएटर सर्च 2.0 लिखता होगा। बहुत सारे लोग मिस्टेक करता है लिखने में। तो आपको क्या करना पता है, यहाँ पर मिस्टेक कीवर्ड भी आपको डालना है। यहाँ पर मैं लिखता हूँ, एक बार लिखता हूँ पूरा कैपिटल में जेड ए क्रिएटर, मैंने लिख लिया। अब यहां पर देखिए एक बार लिखता हूं पूरा स्मॉल लेटर में, ठीक है, जेड ए क्रिएटर।
मैंने लिख लिया इस प्रकार से सी आर ई क्रिएटर, मैंने इस प्रकार से टाइप कर लिया। तो आपको कम से कम चार से पांच कीवर्ड डालना अपने चैनल का नाम, जो कि एक बार स्मॉल लेटर, एक बार कैपिटल लेटर, एक बार शुरू का स्मॉल, एक बार शुरू का कैपिटल, ऐसे करके आपको चार पांच बार लिखना है। और कुछ गलत स्पेलिंग भी टाइप करना है। कोई जेड ए के जगह पर लिख सकता है, यहाँ पर कोई जे ए क्रिएटर लिख सकता हो सकता है, सी आर ई ए क्रिएटर। मैंने लिख दिया जे ए क्रिएटर। मैंने गलत क्यों लिखा? क्योंकि कोई गलत भी सर्च कर सकता है। तो मैंने इस प्रकार से कर लिया। अब देखिए ये तो हो गया चैनल का कीवर्ड जिससे हमारे चैनल सर्च में आएगा, लेकिन अब मुझे अपने वीडियोस को वायरल करना है और सही लोगों के पास भेजना है। तो इसके लिए आपको कौन सा यहाँ पर कीवर्ड डालना है। देखिए मेरा, जैसे कि मेरा चैनल कौन सा कैटेगरी में आता है, यूट्यूब टिप्स का कैटेगरी में। आप हो सकता है कि कोई गेमिंग चैनल चला रहे हो, कोई कुकिंग का चैनल चला रहे हो, तो आपको अपने नीच के हिसाब से आपको यहाँ कीवर्ड डालना है, जिनसे क्या होगा, मान लीजिए आप मेरे कीवर्ड को यूज करेंगे तो क्या होगा कि आप जैसे कि कुकिंग वीडियो डाल रहे हो तो आपका वीडियो क्या होगा कि यूट्यूब टिप्स वाले लोगों के पास जाना स्टार्ट हो जाएगा, फिर वो नहीं देखेगा, फिर इंप्रेशन डाउन हो जाएगा, फिर व्यूज नहीं आएगा, वीडियो वायरल नहीं होगा। तो इसलिए आपको अपने नीच के हिसाब से आपको कीवर्ड डालना है। अब देखिए आपको ये देखना है कि आपके नीच में कौन सा टाइटल पॉपुलर है। जैसे कि मेरे नीचे में ज़्यादातर लोग सर्च करता है सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं हो गया, वॉच टाइम कैसे बढ़ाएं हो गया, व्यूज कैसे बढ़ाएं हो गया, शॉर्ट्स वीडियो वायरल कैसे करें, इस प्रकार से कुछ कीवर्ड होता है जिसको लोग ज़्यादा से ज़्यादा सर्च करता है। तो उन सारे कीवर्ड को यहाँ पर डाल देना है। अगर आपका कुकिंग चैनल है तो कुकिंग में जो ज़्यादा सर्च करता है, जैसे कि सब्जी कैसे बनाएं, रोटी कैसे बनाएं, तो इस प्रकार से बहुत सारे लोग सर्च करता है, मटर पनीर का सब्जी कैसे बनाएं, आप डाल सकते हो। गेमिंग चैनल है तो फ्री फायर डाल सकते हो, बीजीएमआई डाल सकते हो। इस प्रकार से आपको अपने निच के हिसाब से डालना है। और कॉमेडी चैनल है तो कॉमेडी चैनल में भी बहुत सारे ऐसे वायरल जो कि होते हैं उसे आप डाल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मान लीजिए मेरा यूट्यूब टिप्स का है, यहाँ पर मैं देखिए कुछ कीवर्ड डालूंगा जिस पर मतलब, मतलब ज़्यादा, जिस पर मतलब ज़्यादा वीडियो मेरा बनेगा, ठीक है। यहाँ पर मैं डाल देता हूँ सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं, डाल दिया। अब देखिए दूसरा कीवर्ड डालता हूँ, how to increase subscriber, how to increase subscribers, ठीक है, मैंने डाल दिया। अब यहाँ पर और क्या लोग सर्च कर सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा किसको सर्च करता है, ज़्यादा लोग सर्च करता है ये भी, जैसे कि यहाँ पर हो गया वॉच टाइम, वॉच टाइम कैसे बढ़ाएं, मैंने सर्च यहाँ पर डाल दिया। और यहाँ पर और कुछ कीवर्ड डाल देते हैं, वीडियो वायरल कैसे करें, वीडियो वायरल कैसे करें, ठीक है, डाल दिया इस प्रकार से। तो इस प्रकार से कम से कम आपको चार पांच कीवर्ड ऐसा भी डाल सकते हो। और प्लस में अगर आप चाहते हो कि आपका वीडियो आपके कैटेगरी में जो और बड़े-बड़े जो चैनल है उसके पास पहुंचे, उसके जो सब्सक्राइबर है उसके पास पहुंचे, तो इसके लिए आप एक ट्रिक लगा सकते हो, उन सारे चैनल का भी नाम डाल सकते हो। लेकिन एक चीज़ करना कि जब आपका चैनल मोनेटाइजेशन होने जाए, जब रिव्यू के लिए भेजोगे तो उस टाइम उन सारे नाम को हटा देना। हालांकि उनसे कोई दिक्कत नहीं होता, लेकिन हटा देना तो अच्छा होगा, तुरंत आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैं डाल देता हूँ जैसे कि अपने नीच का मनोज दे, मनोज दे मैंने डाल दिया। अब यहाँ पर डाल देता हूँ जुन्नू की टेज, ठीक है, जुन्नू की टेज, डाल दिया और अब डालता हूं मैं टेक्निकल योगी, टेक्निकल योगी। तो इस प्रकार से आप अपने कैटेगरी में जो आपका, आपके कैटेगरी में जो पॉपुलर चैनल है उन सारे दो तीन चैनल का नाम भी डाल देना यहाँ पर। अब क्या होगा, पहला जो कीवर्ड डाले आप अपने चैनल का नाम, इनसे आपका चैनल सर्च में आएगा। और दूसरा कीवर्ड डाला, जैसे कि आप अपने कुछ कीवर्ड डाला जिस पर ज़्यादा वीडियो बनाते हो आप, तो उन सारे कीवर्ड पर क्या होगा कि आपका वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा चांस होगा कि सबसे टॉप में जाए, उस प्रकार का ऑडियंस के पास जाए, इसको भी डाल देना। और तीसरा, आप अपने नीचे में कुछ चैनल का नाम डाल देना, इनसे क्या होगा कि उसके जो सब्सक्राइबर है उसके पास आपका वीडियो पहुंचेगा कहीं ना कहीं। तो इस प्रकार से आपको अपने YouTube चैनल का कीवर्ड डालना है। और उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर एक कॉर्नर में सेव का जो बटन मिल रहा है, बस सेव पर आपको कर देना है यहाँ पर क्लिक। अब जैसे सेव पर क्लिक करेंगे तो आपका कीवर्ड यहाँ पर लग जाएगा। अब दोबारा मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ, यहाँ पर सेटिंग का आइकन पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर चैनल पर क्लिक करता हूँ, देखिए यहाँ पर मेरा सारा कीवर्ड यहाँ पर लग चुका है। और इसी कीवर्ड को बस आपको डालना है और उसके बाद अपने चैनल पर वीडियो अपलोड करो तो देखना सही ऑडियंस के पास जाना स्टार्ट हो जाएगा। और जब आपका वीडियो सही ऑडियंस के पास जाता है तो आपका वीडियो यूट्यूब रिकमेंड भी करता है और वायरल भी होता है। तो इसी प्रोसेस आप कीवर्ड डाल सकते हो। और अगर आपको वीडियो पसंद आया लाइक करना, चैनल पर नए सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।